आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और इस थीम को यूज करते हुए मैं आपको लोगों को बताऊंगा सिखाऊंगा किस तरह से एक नॉन टेक्निकल परसन जिसको कुछ भी आइडिया नहीं है प्रीवेस कोई नॉलिज नहीं है वो किस तरह से इस सिंपल एक तीम को यूज क के लिए किसी भी तरह की वेबसाइट डिजाइन और उसको मैनेज कर पाएगा बहुत ही जादा एजी और सिंपल में के अंदर में पूरे सीरीज को रखूंगा ताके नॉन टेक्निकल परसन भी इसको अंडर्स्टैंड कर पाए और इसको यूज करते हुए अपने क्लाइट साइट का थीम जहाए उसके अप्टिमाज़ेशन का ज्यादा आइडिया नहीं होता तो मैं सिखाऊंगा किस तरह से आप अच्छा फुली अप्टिमाज़ेश्ट ब्लॉग बना सकेंगे सिर्फ एक तिंग को यूज करते हैं इसलिए तरह से कुछ लोग चाते हैं कि वो एक त्यम को यूज करते हूए किसी बी तरह की वेबसाइ्ट बना सकेंगे डिजाइन कर सकेंगे चाहे वू इक-टोन तो यूज कर नहीं चाहिए और फजुल्ग वेबसाइड नहीं है तो नोटिजदा यूजजोIND ना लगे कना चैन इसके साथ साथ ही मैं आपको pro version के बारे में भी complete सिखाऊंगा, live करके दिखाऊंगा चीजें pro version में क्या फर्क है, क्या नहीं है, कौन-कौन सी चीजें आपको pro version के अंदर मिलेंगी और इसके साथ साथ ही मैं आपको इस पूरे course के अंदर giveaway भी देने वाला हूं, इस पूरे theme का इसके साथ साथ बहुत ही चीप रेट्स के अंदर मैं आपको आपकी वेबसाइट के ओपर यह जो आप लोगों को प्रबाइड कर दूँगा राइट इसके साथ ही और गीववे भी है एक वच्छा डुमेन और होस्टिंग का गीववे भी इसी पुरी सिरेज के अंदर आपको हो उलेगा चारे तो यह सीरेज के लिए साथ एंदेंख स्ट अप करना चाहा रहा है या फिर वह अपने लिए बिजनिस के लिए उप्साइट develop कर सकोगे और उसको manage कर सकोगे और किसी भी तरह का कोई भी developer आपको higher करने की ज़रूबत नहीं बढ़ेगी तो इस सीरीज को शुरू करते हैं मिलते इंशाले नेक्स वीडियो के अंदर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कि अंदल और कैनल भी तो ्सुरू ज़रू करते हैं मिलते हैं रगी तरह करते हैं